एक कहानी ऐसी भी कि आज की कहानी हमें शहर कोलकाता के बागुई हाटी में रहने वाली तापुशी रोई चोतरी ने करीबन एक सब्ता पहले पताई जो आज से सत्रा साल पहले की खटना है तापुशी के भाई प्यूश के साथ कई सालों तक अजीबों करीब खटना है घटी आज प्यूश वो महीं में रहता है और एक कॉल सेंटर में काम करता है आज उसकी उम्र करीबन 32 साल की है परंतों उसके साथ ये खटना है शुरू हुई तब जब उसकी उम्र थी केवल 15 साल प्यूश के पिताजी का अपना व्यापार था और मा कॉमला विद्या मंदिर में एक बिंगॉली अध्यापक खयालातों के हिसाब से वो काफी आधुनी थे इसलिए पहले पहले प्यूश की परेशानी को उन्होंने उसके वहम का नाम दिया परंतु धीरे धीरे उनको भी य प्यूश की बातों में सच्चाई है प्यूश को रात को सोते के साथ ही एक पंद्रह साल की लड़की रोते हुए दिखाए देती सपने में ही जब प्यूश उससे पूछता कि वो क्यूं रो रही है तो वो और जोर-जोर से रोने लगती प्यूश को हर दिन रात को ये सपना एक ना एक बार सरूर आता धीरे धीरे आलम ये हो गया कि उसे ये सपना दिन में भी आने लगा जब कभी दोपहर में उसकी आँख लगती उसे ये सपना आता और जब-जब इस सपने से उसके आँखे खुलती तो बसीने से उसका शरीर दर्बतर होता प्यूश ने अपने बाबाब से उसके इस सपने का जिक्र किया परन्तु किसी ने उसकी बात को कोई तवज्जु नहीं दिया एक मादर उसकी वहन तापूशी उसका साहरा थी तापूशी ने कहा कि वो पढ़ाई लिखाई के अलावा खेल कूद की और भी थोड़ा ध्यान दे हो सकता है कि अगर उसका ध्यान कहीं और बढ़ जाए तो ये परिशानी उसकी शायद धीरी धीरे खत्म हो जाए तापूशी ने यहाँ एक गलती कर दी उसकी शायद ये समझ नहीं आया कि उसके भाई प्यूश की परिशानी खुली आखों के नहीं बंद आखों के सामने आती है 93.5 Red FM पे एक कहानी ऐसी भी प्रवीन के साथ वो हर रात अपने भाई प्यूश के बगल में सोती हर्थात तापूशी और उसने अधिकतर अपने भाई को रात की तनहाईयों में रोता हुआ पाया थूचने पर कारण वही सपने निकलते प्यूश की उम्र बढ़ती गई विद्याले से अब उसने विश्व विद्याले यानि कॉलिज तक का सफर पूरा कर लिया था ये उसके कॉलिज का पहला दिन था जब पहली बार पहली बार उसने अपने सपने को अपनी आखों के सामने देखा कॉलिज के पहले दिन प्यूश के साथ उसकी दीदी भी गई थी उसे कॉलिज तक छोड़ने के लिए कॉलेज के में गेट पर दूर से पियुश को एक पंदरह साल की लड़की दिखाई दी रही थी और जैसे जैसे उसके कदम आगे कॉलेज की में गेट की ओर पड़ते गए वैसे वैसे उसका सपना उसकी आखों के सामने आता गया जैस लड़की को पिछले कई सालों से पियुश अपने सपने में देख रहा था वो उसके सामने खड़ी थी पियुश ने अपनी बेहन तापुशी से कहा देखो दीदी यह वही लड़की है जो मेरे सपने में आती है फरन्तु अचम बैट कर देने वाली बात यही थी कि तापुशी को उस दरवाजे के सामने कोई भी नजर नहीं आ रहा था उसने अपने भाई को समझाने की कोशिश भी करी पर वो समझने को तयार ही नहीं था उल्टे चीक चीक कर तापुशी को जूटा कह रहा था क्योंकि वो लड़की उसे साफ साफ नजर आ रही थी लेकिन पहली बार उसने उस लड़की को रूते हुए नहीं बलकि मुस्कुराते हुए देखा था इस खटना के बाद से अकसर पियुश को वो लड़की दिन के उजाले में यहाँ वहाँ दिखने लगी और आश्चर जनक रूप से अब रात को उसे वो सपने आना बंद हो चुए थे कॉलेज में उसने अपने दोस्तों से उसकी इस परिशानी के बारे में जिक्र किया तो उसके दोस्त उसे पागल पागल कहकर उसका मजाग उड़ाने लगे तो दिन भर रोता रहता और धीरे धीरे डिप्रेशन की और पढ़ता जा रहा था 93.5 रेड एफेम पे एक कहानी ऐसी भी प्रवीन के साथ पंद्रह साल की उम्र से पियुष को अपने सपने में हर रात एक लड़की दिखाई देती जो सिर्फ रोती रहती नचाने वो पियुष से क्या कहना चाहती थी कॉलेज में दाकले के बाद अचानक से ही पियुष को वो सपने दिखाई देना बंद हो गए परन्तु अब दिन के उचाले में पियुष को वो लड़की साक्षातकार उसकी आँखों के सामने दिखाई देती परन्तु आश्चरजनक रूप से और कोई भी उस लड़की को नहीं देख पा था धीरे धीरे पियुष पागलपन की ओर खिंचा चला जा रहा था उसके इन हालात में उसकी मुलाकात हुई रीता नाम की एक लड़की के साथ धीरे धीरे उन दोनों के बीच प्यारों मढने लगा और उन्होंने अपने पैरों पर खड़े हो जाने के बाद इस रिष्टे को अंजाम देने की ठान ली पियुष के इस बेरंग जिन्दगी में खुशी का एक मात्र सहारा रीता ही थी पियुष ने करिबं दस सालों तक रीता के सामने अपनी इस परिशानी का जिक्र नहीं करा था 1995 में शुरू हुई ये खटनाए साल 2008 की जून में जाकर खत्म होई पियुष के उम्र बढ़ती जा रही थी परन्तु पियुष को दिखाई देने वाली उस लड़की के रंग रूप में कोई बदलाव नहीं आया था पियुष अब इन बातों को धीरे धीरे बुलाना चाता था परन्तु उस लड़की का उसे यू दिखने के पीछे राज क्या था बिंगॉली शादियों में शादी से पहले आशिरवात की एक रसम होती है आशिरवात की इस रसम के बाद परिवारवालों की रजामंदी से शादी से पहले पियुष और रीता एक दूसरे के साथ कुछ समय बिताने के लिए नैनी ताल गए पियुष और रीता उस दिन शाम को घूमने के लिए निकले वो दोनों पहाडी की एक चोटी पर पहुँचने के लिए उपर की और चले जा रहे थे ताकि वो वहाँ से सुर्यास्त के खुबसूरत नजारे को देख सके और अपने कैमरे में प्यार के उन हसीन बलों को कैद कर सके उनके साथ एक बाइनोकिलर भी था जो पियुष ने अपने हाथों में ले रखा था पहाड़ पर उपर की और चड़ाई करते वक्त पियुष ने उपर से एक परिवार को नीचे की और उतरते देखा और आश्चर चनक रूप से उस परिवार के ठीक सामने चल रही थी वही पंद्रह साल की बच्ची जिसे वो अकसर अपनी आँखों के सामने देखा करता था पियुष सुपुद्ख होकर उस लड़की को देखा जा रहा था और वो लड़की भी पियुष की ओर देखी जा रही थी और अपने चेहरे पर मुसकां लिये थी नजाने पियुष को अचानक से क्या हुआ उसने अपने कदम पल्टे और तोड़ता हुआ नीचे की ओर जाने लगा सब चीजों से अग्यात रीता उसके पीछे पीछे दोड़ती गई और उससे पूछती रही कि तुम्हें अचानक क्या हो गया है हम तो ओपर जाने वाले थे फिर अचानक अचानक तुम दोड़ते हुए नीचे क्यों जा रहे हो पियुष ने उसके एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया बस नीचे की ओर बहुत तेजी से तौड़ता चला क्या 93.5 रेड एफेम पे एक कहानी ऐसी भी प्रवीन के साथ पियुष और रीटा पहाड के उपर की ओर चड़ाए कर रहे थे ताकि वो वहाँ सुर्यास्त के खुबसूरत से नजारे को देख सकें लेकिन अचानक अचानक पियुष दोड़ता हुआ नीचे की ओर जाने लगा रीटा के लाग पूछने के बावजूद पियुष ने कुछ कहने से मना कर दिया नीचे पहुँचकर ही आखिरकार पियुष रुका और रीटा अब इतनी ज्यादा परिशान हो गई थी कि वो पियुष से अब कुछ भी पूछने की इच्छुक नहीं थी दोनों एक दूसरे के सामने खड़े चुप चाब एक दूसरे को देखते जा रहे थे तब ही रीटा ने उससे पूछा कि तुम्हारे प्रॉब्लिम क्या है इससे पहले इससे पहले कि पियुष रीटा को कोई जवाब दे पाता किसी ने पीछे से पियुष को छूते हुए उसे बुलाया पलट कर देखते ही नैनी ताल की धंड में उसके सर से पसीना बह रहा था डर से उसके पाओं काप रहे थे पियुष उस लड़की पर चिलाता हुआ पूछ रहा था क्यूं परिशान कर रहे हो क्यों मेरे पीछे पीछे आते रहती हो उसकी सभी बातों को सुनने के बाद उस लड़की ने कहा अंकल आपका बाइनकिलर गिर गिर गिया था बाइनकिलर लेकर पियुष ने एक पार रीटा की तरफ देखा रीटा उसे अचीब सी नजरों से देख रही थी जो अब वहाँ थी ही नहीं उसने रीटा से पूछा क्या तुमने उस लड़की को देखा तो रीटा उस पर चिल लाती हुई कहने लगी तुम क्या पागलों की तरह बात कर रहे हो किस लड़की की बात कर रहे हो मैंने तो किसी को भी यहां नहीं देखा पियुश को लग रहा था कि रीता उससे जोट बोल रही है हाज पहली बार पियुश ने उस लड़की के आवाज भी सुनी थी उसे यकीन था कि उसने उसी लड़की को देखा जो उसके सपने में आती थी और जो उसे वहाँ दिखाई देती थी रीता पियुश पर बहुत गुस्सा थी उससे समझाने के लिए पियुश ने अपनी जिन्दगी का सबसे बड़ा राज बताया रीता को उसकी बातों पर जरा सब ही विश्वास नहीं हो रहा था उसने पियुश की बहन तापोशी से बात करी और तब जाकर उससे यकीन आया कि पियुश सच बोल रहा था सच जाने के बाद भी दोनों के बीच मन मुटाफ बने रहे क्योंकि ये सच छुपाने के लिए रीता उसे कभी माफ नहीं कर सकती थी जगरते जगरते रात काफी हो गई थी और दोनों सोने चले गए ये रात पियुश के लिए आखरी रात थी उसके सपनों के हिसाब से इस रात पियुश को एक बार और सपना आया जहां उस लड़की ने उससे कहा कि शायद तुम मुझे नहीं पहचान पा रहे हो ये बात आज से चालिस साल पुरानी है आपने मेरी और मेरी मा की संपत्ती हड़पने के लिए हमारा खोन कर दिया था पिछले जनम में आप मेरे पिता थे आपको देखकर कभी मुझे डर से रोना आता था तो कभी आपके हालत देखकर हसी बस इसके साथ है उसका ये सपना खतम हो गया और पियुश की नीन तूट गई उस दिन के बाद पियुश ने तुबारा कभी ही उस लड़की को अपने सपने में नहीं देखा और ये थी आज की एक कहानी ऐसी भी झाली